तो हेलो दोस्तों सागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में मेरे इस यूटूब चैनल कुलदीप यूटूब चैनल में मैं अपने गाउं बुंखाल से वीडियो अपलोड करता हूं जैसे कि पुराने विवर्स को पता ही होगा लेकिन जो लोग मेरे यूटूब चैनल मे नए जुड़े हैं जिनोंने अभी अभी सस्क्राइब किया है उनको बता दू मेरे गाउं का नाम है बुंखाल जो की पौड़ी कड़वाल के खिर्सू ब्लॉग में पड़ता है और इस चैनल में मैं अपने गाउं से वीडियो डालता हूं हमारे गाउं में एक प्यारा वा देखा था जो मैंने सुर देखा था जंगली सवर मनलभी अशी बैठा हुआ था और उपर से आवाज आए थी जो मैंने आपको ब outta में बताया था आप मेंसे कई लोगोंने देखा लिगा कुस ने नहीं देखा होगा तो आजकल देखें मौसम कितना प्यारा औरका है, मलब चारु तरफ विर्कुल ठंडा, ना गरम है ना ठंड है, एकदम बीच वाला बोलते हैं ना मेंटेन है मौसम, तो ऐसा कुछ है आजकल, और इस बार देखें बारिज भी बहुत कम हुई, बरफ बारी भी नहीं हुई है इसर तो बरफ बारी को देखने के लिए हम इससे पहले जा रहे थे भरसार, जो आपने देखा होगा भरसार वाला ब्लॉक, तो वहां हमने काफी इंजॉई किया, वहां मैं एक चीज नोटिस की, कि हर जगे में मा भगवती, दीवा देवी के मंदिर वहां पे दिखे, जो हम में बहुत अच्छे लेगे, आप भी कभी बरसार या इन जगर मलब आएंगे पाड़ी, तो आप जरूर वहां जाइएगा घूमने के लिए, बड़ा प्यारो वाला लोग की सन, बड़े प्यारे प्यारे गाओं हैं वहां, तो आज की इस वीडियो में की सुरवात कर रहा ह मैं यहां से, यहां से बोले तो अपने बंजर वाले खेट से, तो अभी दिन के करीब एक बज़ रहे हैं और अब जाओंगा मैं घर, तो आज कल आपको बता दूं कि पहाड़ो में लग रहा है हल, तो आज कल पहाड़ो में खेटों का काम हो रहा है, तो वीडियो में लास् जेसुक में कहीं पढ़ा था कि पहाडों में बढ़ते वे बंदर और ब्लॉगरों का आतंक मलब बढ़ता जा रहा है लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों मलब एक ब्लॉगिंग एक बड़ा अच्छा कंटेंट है और ये बड़ी अच्छी बात है कि हमारे पहाडों में न हमारे जि है दोस्तों अब देखें ब्लॉगिंग में इंट्रेस्ट होता है अगर किसी को मलव ब्लॉगिंग का नवे से आसान नहीं होता है मुझे भी पहले लगता था कि ये बड़ी आसान चीज है कि कैमरा खुलो और इसके आगे मलव बोलो कि ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं लेकिन ऐस लेकिन वीडियो एडिटिंग भी एक कही न कहीं बहुत बड़ा टास्क होता है मलव वीडियो को एडिट करना तो जो भी नहीं हमारे पहाड़ों से भाई जूड रहे हैं यूटूब पे भाई या बहन तो मैं उनसे कहना चाहूंगा कि आप लोग मलव लगाता है मलव तो जो ट्रेवलर होते हैं तो उनको तो इदर उदर जाना पड़ता है लेकिन जो अपने पहाड़ी ब्लॉगर हैं तो उनको कंटिन्यू करना है और यूटूब में कहीं न कहीं सेक्सेस पानी है सक्सेस सक्सेस पानी है और यूटूब देखिए यूटूब मलव बिदेश क कंपनी है अमेरिका की तो अमेरिका से अगर हमारे इंडिया में पैसे आते हैं तो भाई कहीं न कहीं बहुत अच्छा है अच्छा है अच्छा है अच्छा है अच्छा है तो चलिए यह मेरे लिए है और वहां पे मामी के लिए तो दोस्तों सुवे में बात कर रहा थे कि आजकल मौसम एकदम बढ़िया वाला हुर्खाया है मनलब न धूप लगी है लेकिन आज मौसम ने बिर्कुल करवट बदी और देखिए अभी कैसा हो गया और अभी हम लोग गौसाला में हैं यहां पे मेरी मम्य में लेकोबर बदी है उसे मुझे उपर मंदिर के बिर्कुल सामने लेके जाना है वहां अमारा एक बड़ा सखेत है और और वहां पर च्विंटल सट्टी होंगे मलब चावल होंगे जो की सुवर खाएगा सुवर का तक तो आपने देखा यूगा कल के ब्लॉग में मलब परसों की वीडियो मे किस थरीके से रहता है तो क्या पता आज राज बरफ भी पढ़ जाए वैसे बता रखायवल की बारिस होगी बरफ पढ़ेगा तो मैं तो यही चाहता हूं कि बरफ पढ़ जाए अच्छा मेरी ममी बोली है कि सुवर बहुत नुकसान करते हैं लेकिन फिर भी हम लोग बहुत मेनत करते हैं खेतों में लेकिन लास्ट में रिजल्ट क्या होता है आप सभी को पता ही है खेतों में बड़ा नुकसान और आज कल किस तरीके से हम मलब खेतों में गोबर को ले जाते हैं कट्टे भर भर के भर भर के अभी मैं आपको बताऊंगा कि उस बड़े वाले खेत में लगभग कितना गुबर लगेगा डालने में तो मलब हो जादा मेनत करते हैं उसके बाद रिजल्ट बहुत बेकार आता है तो कभी-कभी दोस्तों ऐसा काम भी करना पड़ता है वैसे ये काम साल में तीन बार करना पड़ता है मलब वैसे साल में तीन फुसले होती ही तो तीन बार ये काम करना पड़ता है खेतों में गुबर लिजाने का और सांस भी फूल ली इस चड़ाई पे गजब वाली तो दोस्तों मैंने आपको कहा था कि मलब ना पहाड़ों में मेहनत बहुत ज़्यादा लगती है तो ये है हमारा भई बड़ा सा खेत देखिए उदर जहां दूर तक आपकी नजर जा रही हुए वहाँ तक ये पूरा खेत हमारा ही है और गोवर रखने के बाद देखिए अभी इसमें और ज़्यादा मेनत लगेगी और मैं आपको बता रहा था ना कि पहाड़ों में मलब उतना अच्छा रिजर्ड नहीं मिलता उतनी ज़्यादा मलब फसल नहीं होती है जितनी ज़्यादा हम लोगों को मेनत करनी पड़ती है यहां और साल मलब जो फसल पक यहां केल्स दो बार देखे एक है, एक वाय और एक मम benz लारीique, तीन घृत मतलः इहां तक होगा वह, उसके बाद अभी मुझे और लाना पड़ेगा वहां तक दिखे उदर अजोपूरा करना पड़ेगा, गुबर तब जाके लिए यहां के लिए पूरा होगा ऐसा कुछ है तो अभी मैं एक बार और जाओंगा और आज कल देखिए विर्कुल चारो तरफ सूखा सूखा और रहा है सूखी वाली घास तो भाई ममी विल आगई यहां पर गोगर और सामने मेरा चूटा सगाओं और वहां से देखिए बादल कैसे काले हो गये है ऐसा लग रहा है कि घनगोर वाली बारिस आने वाली है लुटा सबस्टा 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 लुटा रहा है